हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे चैनल TWINS CODER में। तो फ्रेंड्स, आज मैं लेके आया आपके सामने एक वीडियो। बहुत टाइम से लोगों की डिमांड थी कि सर प्रिंट आउट सही नहीं आ रहा है, कैसे इसको सेट करें। तो चलिए आज मैं इस पे डिस्कस करते हैं। चलिए पहले देखते हैं हम कि कैसा प्रिंट आउट आ रहा था। ठीक है, तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं एक बहुत ही एक लंबा सा प्रिंट आउट है, मतलब कुछ समझ नहीं आ रहा है उस टाइप से प्रिंट आउट है। ठीक है, ये आज ही मेरे किसी क्लाइंट ने मेरे को शेयर किया था, तो ये मैं ज़रा देख रहा था। तो इस तरह से ये अपना एक बहुत लंबा सा स्लिप निकल जाता है। तो हम नहीं चाहते कि इतना लंबा अपना स्लिप निकले, हम चाहते हैं एक बहुत ही छोटा सा और एक स्वीट सा अपना स्लिप निकले, रिसिप्ट निकले, जो एक कस्टमर को प्रिंट मिल सके। तो आइए देखते हैं, ये अपना सॉफ्टवेयर है Twin Book. तो अभी अपने को करना क्या है, मेन डेस्कटॉप पे आना है, रिफ्रेश करना है। ठीक है, अभी अपने को राइट क्लिक करना है और न्यू पे क्लिक करना है। ठीक है, न्यू पे क्लिक करने के बाद नीचे से थ्री थर्ड नंबर पे अपन देखेंगे, यहाँ लिखा है टेक्स्ट डॉक्यूमेंट। अपने को बस इस पे क्लिक करना है, ये टेक्स्ट डॉक्यूमेंट बनता है, इसको अपन को ओपन कर लेना है। ठीक है, जैसा कि आप देख रहे हैं ये अपना टेक्स्ट डॉक्यूमेंट ओपन हो चुका है। अभी अपने को यहाँ सिंपली कुछ नहीं, सिर्फ हेलो या कुछ भी अपना नाम लिख दीजिए, आप जो कुछ भी लिखना चाहें। ठीक है, जैसे मैंने लिख दिया हेलो Twin Book यूजर्स। ठीक है, और इस पर कुछ भी लिख दिया। अभी क्या करना है, अपने को सबसे पहले जाना है फॉर्मेट पे। फॉर्मेट पे क्लिक करने के बाद अपने पास एक ऑप्शन होगा फॉन्ट। ठीक है, तो अपने को इस फॉन्ट पे क्लिक करना है। अभी क्या होता है, बाय डिफ़ॉल्ट कुछ इस तरह से सेलेक्ट रहते हैं फ़ॉन्ट। तो अपने को सबसे पहले तो क्या करना है, ये जो फॉन्ट नेम है यहाँ पे, यहाँ पे अपने को डालना है C O N S O L A S, Consolas. ये देखिए ये आ गया कॉन्सोलाज, इसको सेलेक्ट करना है और स्टाइल अपने को फिक्स है, बोल्ड इटैलिक रखनी है। अब यहाँ पे बात आती है कि अपना प्रिंटर टू इंच है या थ्री इंच है। तो यहाँ पे मैं बता दूँ, अगर अपना प्रिंटर थ्री इंच है तो अपने को यहाँ साइज़ रखना है एट, अगर अपना प्रिंटर टू इंच है तो अपने को यहाँ साइज़ रखना है सिक्स। तो अभी मैं जैसे मान लेता हूँ अब मेरा प्रिंटर थ्री इंच है तो मैं साइज़ कर देता हूँ एट और इसको ओके कर देता हूँ। ठीक है, अभी क्या करना है, फाइल पे जाना है अपने को। फाइल पे जाने के बाद पेज सेटअप, पेज सेटअप में जाने के बाद अब देखिए सबसे पहले यहाँ आती है बात पेपर साइज़। ठीक है, अभी यहाँ पे लोगों की बहुत जनों की ये क्वेरी रहती है, सर पेपर साइज़ कौन सा सेलेक्ट करें। तो मैं बता दूं, अगर अपने पास थ्री इंच है तो बेस्ट रहता है कि जो इसमें eighty by two ten M M, अभी मेरा फ़िलहाल कोई प्रिंटर इंस्टॉल है नहीं, अगर होता तो यहाँ लिखा आता eighty into two ten M M, तो मेरे को वही सेलेक्ट करना होता है टू टेन एम एम। ठीक है, और अगर मेरा टू इंच का है थर्मल प्रिंटर तो यहाँ लिखा आता fifty eight into two ten M M, तो मेरे को वही सेलेक्ट करना होता है। दो तो ऑप्शन ये। अगर तीसरी बात बात करूँ तो आ, किसी किसी के होता है कि ये ना तो एटी बाई टू टेन आता है और ना ये आता है, तो उनमें कस्टम या फिर यूज़र लिख के आता है। ठीक है, तो आप उनको किसी को भी सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे हमेशा सेलेक्ट होगा eighty by two ten M M या fifty eight by two ten M M. ठीक है, उसके बाद ये हो गया, ये इस पर अपने को फोकस नहीं करना है। उसके बाद आता है अपना यहाँ पे प्रोट्रेट ही रहेगा। प्रोट्रेट के अंदर लेफ्ट राइट टॉप बॉटम ये मार्जिन है, इनको अपन फिक्स है जीरो जीरो पे सेट कर देंगे, ठीक है। ये देखिए, ये चारों को मैंने जीरो जीरो सेट कर दिया। और सेट करने के बाद ये आप देख रहे हैं हेडर, तो इसको अपने को क्लीन कर देना है, और ये फुटर है, इसको भी अपने को क्लीन कर देना है। यहाँ कुछ भी नहीं लिखा होना चाहिए, बिल्कुल ब्लैंक एम्प्टी, ठीक है। अभी पेपर हो गया, left right top bottom margin zero हो गए, हेडर एंड फुटर हो गया, ओके कर दीजिए, बस अपना काम हो गया। अब इस फाइल को सेव कर दीजिए। सेव करने के बाद फाइल को एक बार प्रिंट पे शेयर कर दीजिए, जो भी अपना प्रिंटर हो उस पर प्रिंट के लिए शेयर कर दीजिए। अभी मेरे पास प्रिंटर अवेलेबल नहीं है, इसलिए इसने इसको मना कर दिया प्रिंट करने के लिए, कोई दिक्कत नहीं है, अपने को इसको बंद कर देना है। अभी अपने सॉफ्टवेयर Twin Book में आना है। Twin Book में आने के बाद अपने को लॉगिन करना है, user ID and password. Then अब अपन देखते हैं कि एडमिन लॉगिन के अंदर जाते हैं सबसे पहले, और कैटेगरीज में जाने के बाद अगर किसी ने, ये मैंने अभी न्यू न्यू इंस्टॉल किया है इसलिए मैं ऐसा प्रोसेस कर रहा हूँ, अदरवाइज़ आप लोगों को ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है अगर आपने कर रखा है तो, क्योंकि मैंने कैटेगरीज और स्टाफ दोनों ही नहीं ऐड कर रखे थे, तो मैं ऐड कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं स्टाफ ऐड कर लेता हूँ, एक अपना स्टाफ नेम, कुछ भी स्टाफ नेम अपना रख के क्लिक कर देता हूँ ऐड पे। मेरे को मैसेज मिल गया स्टाफ एडेड सक्सेसफुली का, हो गया अपना काम। अभी आते हैं अपन स्टॉक आइटम क्रिएट करते हैं कुछ भी, ठीक है। यहाँ पे आइटम नेम, आइटम नेम में मैं जैसे कुछ भी डाल देता हूँ अपना, हॉट कॉफ़ी डाल देता हूँ, ठीक है। इसका बारकोड मैंने कुछ भी रख देता हूँ one hundred and quantity ten and click on save, otherwise enter press करने से लास्ट वर्किंग करता है, ठीक है। ये हो गया अपना आइटम बन गया। अभी देखिए हॉट कॉफ़ी जीरो, यहाँ पे कंफ्यूजन रहता है लोगों को कि मैंने कैसे करना है कैसे करना है, तो मैं यहाँ सिखा देता हूँ आपको। कुछ नहीं करना, अपने को नाम लिखना है हॉट कॉफ़ी, एंटर प्रेस करना है, एंटर, ठीक है। कैटेगरी जब भी पूछता है जीरो प्रेस करना है, एंटर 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 एंड यहाँ पे अगर अपना कोई स्पेशल डिस्काउंट है तो डिस्काउंट दे के एंटर प्रेस कर सकते हैं, ठीक है। ये होने के बाद अपने को कंट्रोल ए शॉर्टकट है, अदरवाइज यहाँ सेव बटन पे क्लिक करके और इस बिल को सेव कर सकते हैं, ठीक है। ये बिल सेव हो चुका है नाइन्टी रुपीज़ से एक पीस, ठीक है। अभी इसको अपन को प्रिंट देना है। ये बता दूं, कुछ लोग कहते हैं प्रिंट हो नहीं रहा। प्रिंट सर जब ही होगा, मैं बता देता हूँ आपको क्लियर, जब अपना बिल सेव हो चुका होगा। अब जब सेव हो गया उसके बाद प्रिंट अपने को कर सकते हैं। और कोई सा भी प्रिंटर हो, टू इंच हो, थ्री इंच हो या फिर फोर इंच हो, चाहे फाइव इंच तक कोई सा भी हो, अपने को paper five inch roll paper ही सेलेक्ट करना है ऑलवेज, ठीक है। उसके बाद नंबर ऑफ कॉपीज़ इसमें अपने को फिक्स है वन एंड एंटर प्रेस करना है प्रिंट के लिए।
ये प्रिंट होने चला गया है। अभी मेरा प्रिंटर कनेक्ट है नहीं तो मैं दिखा नहीं सकता, लेकिन प्रिंट आउट अगर आपका आएगा तो एकदम बेस्ट क्वालिटी प्रिंट आउट आएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी। फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत हो तो यहाँ पे नंबर है, इनसे कांटेक्ट करिए, ये आपको एकदम ईजीली बता पाएंगे कि कैसे क्या जो कुछ भी है, ठीक है। इसका जो रेक्टिफाई जो होके आता है, ये देखिए, ये जो अपन ने पहले देखी थी इमेज, ये इमेज थी पहले, मतलब प्रिंट आउट आ रहा था बिल्कुल ऐसा, इतना लंबा, ठीक है। और जब इनको रेक्टिफाई करके और जब बाद में फाइनल, ये देखिए आप देख सकते हैं हर चीज़ एकदम क्लियर है, ठीक है। अभी एक बात करते हैं अपन, देखिए इस बिल आते हैं उसमें ऊपर लिखा नहीं आता है कंपनी का नाम वगैरह, ठीक है। तो कभी-कभी क्या होता है ना, अपन जब सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर रहे होते हैं ना, तब क्या अपन एड्रेस में सिर्फ अपना एड्रेस लिखते हैं, लेकिन ये जब भी अपन थर्मल प्रिंटर से प्रिंट आउट निकालेंगे ना, तो अपने को क्या करना पड़ेगा, एड्रेस वाले सेक्शन में अपना कैफ़े का नाम लिखना पड़ेगा, जो भी रेस्टोरेंट है अपना उसका नाम लिखना पड़ेगा एड्रेस वाले सेक्शन में। कहाँ पे मैं बता देता हूँ आपको, एडमिन लॉगिन किया, ये कंपनी डिटेल्स, और कंपनी डिटेल्स में आने के बाद ये देखिए, ये जो अपन जब इंस्टॉल कर रहे होते हैं तब ये चीज़ अपने को ध्यान में रखनी है। और अगर अपना कंपनी का नाम नहीं आ रहा है तो अपने को सिंपली सॉफ्टवेयर को अनइंस्टॉल करना है एंड then री इंस्टॉल करना है। इसको री इंस्टॉल करने के बाद ये आपको सारी डिटेल्स देगा। ये वापस आप अनइंस्टॉल करके री इंस्टॉल करेंगे तब ये पेज आ जाएगा अपने पास। और इसको अपने को फील करते वक्त ये ध्यान रखना है कि एड्रेस जो है बिल्कुल ऐसे सेंटर में लिखा हो ताकि अपने को एकदम क्लियर आए। अगर थ्री इंच है और अगर टू इंच है तो अपने को ये इस एड्रेस को बिल्कुल एक साइड में लिखना है। ये सेटिंग हो जाती है अपने टू इंच के लिए। यहाँ पे ये हो गया अपना टू इंच के लिए, ठीक है। और अगर थ्री इंच रखते हैं तो बिल्कुल एड्रेस ऑन बिल के सेंटर पे यहाँ पे, तो ये अपना एकदम प्रिंट आउट परफेक्ट देगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप कंसल्ट करिए, कोई दिक्कत नहीं है। Thank you.